नमस्कार, अधिकार एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। हमारे देश में खनन एक ऐसा महत्वपूर्ण क्षेत्र है जो हम सभी के जीवन को काफी प्रभावित करता है। इस संसार में हम जो भी चीजें देखते हैं वह सब खनन से जुड़ी हुई हैं, इसलिए खनन का हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। इनके बिना हमारा जीवन चलना मुश्किल है। इसलिए राज्य सरकारों ने इनको बचाए रखने और राजस्व प्राप्त करने के लिए खनन विभाग में कई अधिकारियों की नियुक्तियां की हैं, जिसमें से एक महत्वपूर्ण अधिकारी होता है खनन निरीक्षक। यदि आप खनन निरीक्षक के विषय में जानते हैं तो अच्छी बात है और नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं है। चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश में खनन निरीक्षक कौन होता है, उसके अधिकार एवं दायित्व तो क्या होते हैं और उसकी योग्यता क्या होती है। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि खनन निरीक्षक या इंस्पेक्टर कौन होता है। आपको बता दें कि खनन विभाग में कई प्रकार के अधिकारियों और कर्मचारियों की नियुक्तियां की जाती हैं, जिसमें से एक महत्वपूर्ण अधिकारी खनन निरीक्षक होता है। खनन निरीक्षक को अंग्रेजी में माइनिंग इंस्पेक्टर कहा जाता है। यह समूह ग स्तर का अराजपत्रित अधिकारी होता है। इसकी नियुक्ति राज्य सरकार के द्वारा की जाती है। पुलिस निरीक्षक की तरह ही खनन निरीक्षक भी खादी की वर्दी पहनता है, जिसमें तीन स्टार लगे होते हैं। खनन निरीक्षक खनन क्षेत्र यानी फील्ड के कार्यों को करने के साथ ही खनन विभाग के कार्यालय का भी कार्य करता है। यह खनन विभाग से संबंधित कार्रवाइयों के लिए उत्तरदायी होता है तथा इस पद के लिए सभी दायित्वों का निर्वाह करता है। हालांकि सामान्यतः खनन निरीक्षक व्यक्तिगत तौर पर खनन क्षेत्र में कार्य करता है, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर पुलिस का भी सहयोग लेता है। जबकि खनन क्षेत्र की परिस्थितियों और संवेदनशीलता को ध्यान में रखते हुए खनन निरीक्षक पुलिस और राजस्व विभाग के साथ मिलकर संयुक्त टीम के रूप में भी कार्य करता है। खनन निरीक्षक अपने वरिष्ठ अधिकारी यानी खनन अधिकारी के अधीन रहकर कार्य करते हैं, जिसे अंग्रेजी में माइनिंग ऑफिसर कहा जाता है। जहां तक पदोन्नति की बात है तो उत्तर प्रदेश के खनन विभाग में लगभग पाँच वर्ष की सेवा के पश्चात खनन निरीक्षक को पदोन्नत करके खनन अधिकारी बना दिया जाता है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में खनन निरीक्षक का मूल वेतन चौवालीस हजार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है। वहीं बिहार में खनन निरीक्षक का वेतनमान नौ हजार तीन सौ से चौंतीस हजार आठ सौ रुपये, जबकि ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये मिलता है। छत्तीसगढ़ में एक खनन निरीक्षक को वेतनमान अट्ठाईस हजार सात सौ से छप्पन हजार एक सौ रुपये दिया जाता है।
जबकि हिमाचल प्रदेश में खनन निरीक्षक का वेतनमान पाँच हजार नौ सौ दस रुपये से बीस हजार दो सौ रुपये निर्धारित है तथा हरियाणा में खनन निरीक्षक का वेतनमान लगभग पैंतीस हजार रुपये दिया जाता है। खनन निरीक्षक के विषय में जानकारी के पश्चात अब आपके लिए यह भी जानना आवश्यक है कि आपकी सेवा करने वाले खनन निरीक्षक के आखिरकार अधिकार एवं दायित्व क्या होते हैं। खनन निरीक्षक का प्रमुख कार्य खनन के क्षेत्र में वैध और अवैध यानी जुर्माने के तौर पर इकट्ठा किए गए धन को राज्य सरकार को भेजना और वैध खनन को बढ़ावा देने के साथ ही अवैध खनन पर रोक लगाना होता है। खनन निरीक्षक अवैध खनन करने वाले लोगों के विषय में तत्काल पुलिस को सूचना देते हैं और जेसीबी को पुलिस द्वारा जब्त करवाते हैं। वर्जित क्षेत्रों के निकट बालू, गिट्टी और मिट्टी का अवैध खनन करने वाले लोगों पर प्रभावी रोक लगाते हैं और इनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करते हैं। गिट्टी और बालू से लदे ट्रकों तथा मिट्टी से लदे ट्रैक्टरों पर ओवरलोडिंग पाए जाने पर ट्रकों का चालान काटते हैं और उसे जब्त भी करते हैं। सूचना मिलने पर रेत बजरी का अवैध खनन रोकने के लिए पुलिस के साथ मिलकर मौके पर छापा मारते हैं और लोडर, ट्रैक्टर तथा ट्राली को जब्त करते हैं। नदी के किनारे बालू खनन की शिकायत मिलने पर पुलिस की क्यूआरटी टीम के साथ मौके पर पहुंचकर बालू लदे ट्रकों को सीज करते हैं। अवैध तरीके से पत्थर उत्खनन और डोलोमाइट खनन के बारे में सूचना मिलने पर छापा मारने की कार्रवाई करते हैं और दोषी लोगों को गिरफ्तार करवाते हैं। अवैध खनन के खिलाफ चेकिंग अभियान चलाते हैं तथा जांच के समय सामान की रॉयल्टी के कागज न पाए जाने पर आरोपियों के विरुद्ध एफआईआर पंजीकृत कराते हैं और उन्हें गिरफ्तार करवाकर जेल भिजवाते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में किसी भी प्रकार की अवैध मिट्टी की कटाई करने वाले लोगों के विरुद्ध कार्रवाई करते हैं। समय समय पर क्षेत्र का औचक निरीक्षण करके अवैध खनन तथा अवैध परिवहन पर प्रभावी नियंत्रण करते हैं। सीमांत राज्यों से आने वाले खनिज वाहनों के परिवहन प्रपत्र एवं ट्रांजिट पास की जांच करते हैं। खनन सामग्री को स्टॉक करने का लाइसेंस न होने व खनन सामग्री को बिना लाइसेंस के बेचने वाले लोगों के विरुद्ध छापेमारी की कार्रवाई करते हैं। खनन के क्षेत्र के मोरंग खंडों के निरस्तीकरण तथा बकाया वसूली जैसे दस्तावेजों से संबंधित महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा करते हैं। दिन या रात में किसी भी समय किसी खान या उसके क्षेत्र का निरीक्षण और परीक्षण करते हैं तथा संदिग्ध स्थान की तलाशी लेते हैं और खान से संबंधित सामग्री या किसी रेखांकन खंडचित्र, रजिस्टर या अन्य अभिलेख को कब्जे में लेते हैं।
अब यदि आप भी खनन निरीक्षक यानी माइनिंग इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं तो और देश की सेवा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सरकार द्वारा निर्धारित योग्यताओं को पूरा करना होगा। जैसे उत्तर प्रदेश में इसके लिए आपके पास किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से खनन इंजीनियरिंग में डिप्लोमा एवं समकक्ष योग्यता होनी चाहिए, जबकि न्यूनतम आयु 21 वर्ष तथा अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। जबकि बिहार में किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से खनन और खनन सर्वेक्षण में डिप्लोमा या किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से भूविज्ञान में डिग्री होनी चाहिए, जबकि न्यूनतम आयु 21 वर्ष तथा अधिकतम आयु 37 वर्ष होनी चाहिए। छत्तीसगढ़ में अभ्यर्थी के पास भूविज्ञान के साथ विज्ञान में डिग्री या माइनिंग इंजीनियर की उपाधि होनी चाहिए, जबकि न्यूनतम आयु 21 वर्ष तथा अधिकतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। हरियाणा में खनन निरीक्षक के लिए जियोलॉजी यानी भूगर्भ शास्त्र में बीएससी, खनन में डिप्लोमा व हिंदी का ज्ञान होना चाहिए, जबकि न्यूनतम आयु 17 वर्ष तथा अधिकतम आयु 42 वर्ष होनी चाहिए। और वहीं मध्य प्रदेश में अभ्यर्थी के पास जियोलॉजी यानी भूगर्भ शास्त्र से स्नातक या खनन में इंजीनियरिंग या डिप्लोमा की उपाधि होनी चाहिए। आशा है कि खनन निरीक्षक के विषय में अब तक दी गई जानकारियों से आपको पता चल गया होगा कि खनन निरीक्षक कौन होता है, उसके अधिकार एवं दायित्व तो क्या होते हैं तथा उसकी योग्यता क्या होती है। हालांकि जहां तक खनन निरीक्षकों के दायित्वों की बात है तो इनका कार्य बहुत चुनौतीपूर्ण और जोखिम भरा होता है। फिर भी अधिकतर खनन निरीक्षक अपने दायित्वों को पूरी सच्चाई से निर्वाह कर रहे हैं। लेकिन चिंता की बात यह है कि कुछ खनन निरीक्षक ऐसे भी हैं जिनके भ्रष्ट कारनामों और खनन माफियाओं से मिली भगत ने अराजकता भी फैला रखी है। हालांकि कभी-कभी ऐसे भ्रष्ट निरीक्षकों के विरुद्ध कार्रवाई भी होती है, लेकिन फिर भी कई भ्रष्ट खनन निरीक्षक अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं, जो बहुत ही चिंताजनक बात है। अब ये खनन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों का दायित्व तो है कि वह ऐसे घूसखोर खनन निरीक्षकों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई करें, जिससे दोबारा ऐसी घटनाएं देखने और सुनने को ना मिले। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।